नमस्कार, daily pcs gk प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि Sushil Kumar Modi, जिनका हाल ही में निधन हो गया, निम्नलिखित में से किस राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री थे? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर हरियाणा? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, बिहार। हाल ही में वरिष्ठ राजनेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi का बहत्तर वर्ष की आयु में नई दिल्ली में निधन हो गया। वे कैंसर से पीड़ित थे। वह वर्ष 2005 से 2013 और वर्ष 2017 से 2020 तक बिहार के उप मुख्यमंत्री के साथ साथ बिहार के वित्त मंत्री भी रहे। वह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के आजीवन सदस्य रहे। उन्हें जुलाई वर्ष 2011 में वस्तु एवं सेवा कर के कार्यान्वयन के लिए राज्य के वित्त मंत्रियों की अधिकार प्राप्त समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, बिहार। आइए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला आदिवासी प्रतीक Birsa Munda का जन्म स्थान है? खूंटी, सिंहभूम, लोहरदगा या फिर बोकारो? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, खूंटी। लोकसभा चुनाव 2024 के बीच झारखंड के खूंटी, सिंहभूम और लोहरदगा में कई आदिवासी मतदाता विकास एवं बुनियादी सेवाओं की कमी से नाखुश हैं। आदिवासी आदर्श Birsa Munda की जन्मस्थली झारखंड के खूंटी लोकसभा क्षेत्र के एक गांव अलीहातू में निवासियों में असंतोष है। Birsa Munda की बात करें तो Birsa Munda का जन्म वर्ष 1875 में हुआ था। वे मुंडा जनजाति के थे। उन्होंने 19वीं शताब्दी के अंत में आधुनिक झारखंड और बिहार के आदिवासी क्षेत्र में ब्रिटिश शासन के दौरान एक भारतीय आदिवासी धार्मिक मिलेनेरियन आंदोलन का नेतृत्व किया। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, खूंटी। अगला प्रश्न है, ओरछा वन्यजीव अभयारण्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ छियानवे या फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ चौरानवे। हाल ही में राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी ने ओरछा वन्यजीव अभयारण्य के इकोसिस्टम जोन में पत्थर तोड़ने वाले और खनन खदानों के अवैध संचालन की शिकायत पर गौर करने के लिए एक समिति का गठन किया। एनजीटी के अनुसार तीन सौ सैंतीस टन रासायनिक अपशिष्ट के निपटान, भूजल प्रदूषण, पाइप से पानी की कमी और अनुमेय सीमा से अधिक लौह, मैंगनीज तथा नाइट्रेट सांद्रता की निगरानी के लिए तत्काल कार्रवाई की आवश्यकता है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी और यह एक बड़े वन क्षेत्र के भीतर स्थित है। यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा क्षेत्र में बेतवा नदी के पास स्थित है, जो इस अभयारण्य के अद्वितीय पारिस्थितिकी तंत्र तथा जैव विविधता में योगदान देती है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ चौरानवे।
अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? 1980, 1982, 1986 या फिर 1990? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 1986। पर्यावरण की सुरक्षा एवं पर्यावरण में सुधार करने के उद्देश्य से पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 को अधिनियमित किया गया था। यह केंद्र सरकार को सभी रूपों में पर्यावरण प्रदूषण को रोकने और देश के विभिन्न हिस्सों में विशिष्ट पर्यावरणीय समस्याओं से निपटने के लिए प्राधिकरण स्थापित करने हेतु अधिकृत करता है। यह अधिनियम पर्यावरण के संरक्षण और सुधार हेतु सबसे व्यापक कानूनों में से एक है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1986। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम कब बनाया गया था? 2010, 2014, 2018 या फिर 2020? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 2010। राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना 18 अक्टूबर 2010 को राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत की गई थी। एनजीटी की स्थापना के साथ भारत एक विशेष पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला दुनिया का तीसरा और पहला विकासशील देश बन गया। इससे पहले केवल ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में ही ऐसे किसी निकाय की स्थापना की गई थी। एनजीटी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण संबंधी मुद्दों का तेजी से निपटारा करना है, जिससे देश की अदालतों में लगे मुकदमों के बोझ को कम किया जा सके। एनजीटी का मुख्यालय दिल्ली में है, जबकि अन्य चार क्षेत्रीय कार्यालय भोपाल, पुणे, कोलकाता एवं चेन्नई में स्थित है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम के अनुसार एनजीटी के लिए यह अनिवार्य है कि उसके पास आने वाले पर्यावरण संबंधी मुद्दों का निपटारा छह महीनों के भीतर हो जाए। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए 2010। अगला प्रश्न है, विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल, 20 मई, 25 जून या फिर 1 जुलाई? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 20 मई। विश्व मधुमक्खी दिवस एक वार्षिक कार्यक्रम है जो 20 मई को पर्यावरण, खाद्य सुरक्षा और जैव विविधता हेतु मधुमक्खियों एवं अन्य परागणकों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। स्लोवेनिया के आधुनिक मधुमक्खी पालन के अग्रदूत एंटोन जानसा के जन्मदिन के उपलक्ष्य में इस तारीख को चुना गया था। स्लोवेनिया के एक प्रस्ताव और 115 देशों के समर्थन के बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2017 में विश्व मधुमक्खी दिवस घोषित किया। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी 20 मई। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष स्थापित किया गया था? 2009, 2012, 2015 या फिर 2018? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 2009। राजस्थान सरकार ने अगले शैक्षणिक सत्र के लिए शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत निजी स्कूलों में वंचित वर्ग के बच्चों के प्रवेश को प्राथमिकता पर लिया है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, इसके तहत वर्ष 2009 में बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया तथा इसे अनुच्छेद 21 ए के तहत एक मौलिक अधिकार के रूप में लागू किया गया।
आरटीई अधिनियम का उद्देश्य 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना है। धारा 12 उपधारा एक सी में कहा गया है कि गैर अल्पसंख्यक निजी गैर सहायता प्राप्त स्कूल आर्थिक रूप से कमजोर और वंचित पृष्ठभूमि के बच्चों के लिए प्रवेश स्तर ग्रेड में कम से कम 25 प्रतिशत सीटें आरक्षित करें। यह गैर प्रवेशित बच्चों को आयु के अनुरूप कक्षा में प्रवेश करने का भी प्रावधान करता है। यह केंद्र और राज्य सरकारों के बीच वित्तीय एवं अन्य जिम्मेदारियों को साझा करने के बारे में भी जानकारी देता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए 2009। अगला प्रश्न है, राजस्थान वन अधिनियम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पचपन या फिर उन्नीस सौ इकसठ। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरपन। दक्षिण राजस्थान में सेमल वृक्षों की संख्या में कमी आ रही है, जिससे क्षेत्र के वनों और लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। दक्षिणी राजस्थान में भील और गरासिया आदि स्थानों पर सेमल बड़ी मात्रा में काटा जाता है तथा उदयपुर में बेचा जाता है। यह कटाई राजस्थान वन अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन से लेकर वन संरक्षण अधिनियम 1980 तक कई कानूनों का उल्लंघन करती है। सेमल एक अभिन्न प्रजाति है जो वन पारिस्थितिकी तंत्र को एक साथ रखती है। शैल मधुमक्खियां इसकी शाखाओं पर घोंसला बनाती हैं क्योंकि वृक्ष के प्रहों में उगे नोक इसके शिकारी स्लॉथ बियर से बचाव करती है। जनजातीय समुदायों के सदस्य मानसून के दौरान भोजन के लिए वृक्ष की लाल जड़ का सेवन करते हैं। बुकुलेट्रिक्स क्रेटरेकमा कीट के लार्वा इसकी पत्तियों को खाते हैं। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरपन। अंतिम प्रश्न है, इंडियन क्रेस्टेड साही की आईयूसीएन स्थिति है संकटग्रस्त, कम चिंतनीय, सुभेद्य या फिर संकटापन्न। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कम चिंतनीय। इंडियन क्रेस्टेड साही वैज्ञानिक नाम हिस्ट्रिक्स इंडिका, भौगोलिक सीमा यह पूरे दक्षिण पूर्व और मध्य एशिया एवं मध्य पूर्व के कुछ हिस्सों में पाया जाता है, जिसमें भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, इजराइल, ईरान तथा सऊदी अरब जैसे देश शामिल हैं। व्यवहार की बात करें तो रात्रिचर जीव जो प्रत्येक रात लगभग सात घंटे भोजन की तलाश में बिताते हैं, प्राकृतिक गुफाओं या खोदे गए बिलों में रहते हैं और शिकारियों में बड़ी बिल्लियां, भेड़िए, लक्कड़बग्घा और मनुष्य शामिल हैं। संरक्षण की स्थिति आईयूसीएन स्थिति कम चिंतनीय यानी लीस्ट कंसर्न और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची चार। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी कम चिंतनीय। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। शंभू नदी उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? अल्मोड़ा, हरिद्वार, बागेश्वर या फिर पौड़ी गढ़वाल? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए and stay motivated.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।